हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं CTET SST paper 2। जी हाँ, CTET paper 2 का सोशल साइंस की आज पहली क्लास है, आज से ही स्टार्ट कर रहे हैं। और ये आपकी कॉन्सेप्ट क्लासेस हैं, जो हमने बात की थी CTET Concept Classes की, वही है आपकी। यानी कि इसमें हम जो है एसएसटी को टॉपिक वाइज कवर करने वाले हैं, बिल्कुल जड़ से खत्म करने वाले हैं। जो भी आपका सिलेबस है CTET का उसके हिसाब से, और जो एनसीईआरटी है आपकी एसएसटी की उसके हिसाब से एक एक टॉपिक को कवर करेंगे। सिलेबस को लेकर के बिल्कुल जीरो लेवल से एक एक टॉपिक को बेसिक लेवल से खत्म करते हुए जाएंगे। तो कंप्लीट इसमें जो है एसएसटी आपकी खत्म है समझो। मतलब ये आज आपकी पहली क्लास है, ये क्लासेस चलेंगी आपकी डेली। इसमें आपका आ, तीन सब्जेक्ट रहेंगे, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और सिविक्स, तीनों ही आपके इसमें खत्म होंगे। और इतना जबरदस्त भयंकर तरीके से पढ़ेंगे ना इसको, मतलब जो लाइन मैंने इस पे लिखी है ना थंबनेल पे आपने पढ़ी होगी कि वीडियो देखते देखते आपको याद हो जाएगा, वो बिल्कुल सच लिखी है। मतलब यहाँ पे मैंने आपको लिखा ना, वीडियो देखते देखते आपको याद हो जाएगा। तो एसएसटी से अगर आपको डर लगता है कि इतना लंबा सिलेबस है, कैसे याद रखें, कैसे चीजों को मैनेज करें, कैसे उसको जो है पढ़ें, तो आप ये डर अपने दिमाग से निकाल दो। एसएसटी आपकी भयंकर होने वाली है तैयारी, सिर्फ CTET भी नहीं, उसके आगे भी जितने एग्जाम होंगे, एसएसटी तो सब में आती है आपकी जीके में बन के, तो सभी एग्जाम्स में आपका जबरदस्त तरीके से आपका इस बार कॉन्सेप्ट बनने वाला है। ये जो मैंने अभी पीपीटी बनाई है, अब आप देखेंगे आगे, तो ये पीपीटी मैंने इतनी इंटरेस्टिंग तरीके से बनाई है कि इसको देख करके विजुअल्स आपके दिमाग में छप जाएंगे और आपको जो है अलग से कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अभी याद हो जाएगा आपको देखते देखे देखते ही चीजें। तो चलिए फिलहाल करते हैं स्टार्ट। और जो जो भी नए स्टूडेंट है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन दबा लो, क्योंकि उसको आपकी तैयारी के लिए जो है आपको डेली वीडियोस मिलनी जरूरी है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो जबरदस्त तरीके से। सिर्फ एसएसटी नहीं, उसके अलावा भी सारे सब्जेक्ट आपके चलेंगे, तो फुल तैयारी होगी आपकी कंप्लीटली। तो साथ में जुड़ जाओ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो फटाफट से, ठीक है। और रही बात टाइम टेबल की कि डेली कितने बजे क्लास आएगी आपकी, तो उसके लिए ये एक वीडियो बनाई थी मैंने टाइम टेबल की, CTET classes टाइम टेबल वाली, तो इसको आप जाके देखो, इसमें सारे सब्जेक्ट का टाइम टेबल बताया हुआ है। CTET classes 2024 लिख के सर्च कर लेना यूट्यूब पे, तो सामने ये वीडियो आ जाएगी, CTET जुलाई 2024 का टाइम टेबल, ठीक है। तो ये वीडियो आप जाके देख लेना, इसमें आपको पता चल जाएगा सारी चीजें कि कितने बजे कौन सी क्लास होगी। उसके अलावा एक चीज और है, और वो ये है कि कौन, जैसे आपकी कोई क्लास मिस हो जाती है और आपको सारी क्लासेस ही देखनी है कॉन्सेप्ट वाली, एक तो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर वाली है, उसके अलावा कॉन्सेप्ट क्लास की बात करें तो CTET Concept Classes लिख करके सर्च कर लेना, ठीक है। यूट्यूब पे सर्च करना CTET Concept Classes लिख के, तो जैसे ही आप ये लिख के सर्च करोगे तो देखो सबसे पहले तो चैनल ही आ गया, उसके अलावा ये क्लास वन आपके सामने आ गई, क्लास टू आ गई, इस तरह से जो है आपके सामने ये आ गई क्लास आपकी। तो इस तरह से सारी क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी कॉन्सेप्ट वाली। इसके अंदर टॉपिक वाइज ही थ्योरी क्लास चलेंगी सारे सब्जेक्ट की आपकी, जितने भी आपके रहेंगे CTET के सब्जेक्ट सबकी concept class. Previous question paper की अलग चलेगी, उसके लिए प्रीवियस क्वेश्चन पेपर ही लिख के सर्च करना होगा आपको, ठीक है। उसके लिए आप लिखेंगे CTET previous year question paper. तो जैसे आप ये लिख के सर्च करेंगे CTET प्रीवियस क्वेश्चन पेपर, तो देखो ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर वाली आ गई, ठीक है। आज मैं ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये मैराथन आ गई प्रीवियस क्वेश्चन पेपर, ये बहुत सारे नए बच्चे आज देखेंगे ना, इसलिए सारी चीजें मैं स्टार्टिंग में बता रहा हूँ, ठीक है। उसके अलावा नोट्स मिलेंगे आपको ऐप पे, SA Teacher Academy ऐप है, ये प्ले स्टोर पे आपको मिलेगा। तो प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करो, वहां पे फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर के कंप्लीट नोट्स मिलेंगे ऑल सब्जेक्ट के, और जबरदस्त नोट्स हैं जिसके अंदर सारा सिलेबस कवर हो जाएगा। अलग से कोई किताब नहीं पढ़नी, कुछ भी नहीं पढ़ना, पूरा पेपर इसी में छपता है। अभी लास्ट वाले एग्जाम में भी 126 नंबर आपके इसी में से फंसे थे नोट्स के अंदर से ही। सेकंड पेपर में 122 नंबर फंसे थे, तो टोटल मिला के पूरा पेपर आपका नोट्स में से फंस जाता। तो नोट्स को कंप्लीटली याद कर लो, जितने भी हैं आपके, ज्यादा मुश्किल नहीं है, शॉर्टकट वाले ही है, तो याद हो जाएंगे आपको आसानी से। साथ में क्लासेस कर लेना, काम खत्म, CTET आपका हंड्रेड परसेंट पास होगा, कोई दिक्कत नहीं आ रही। चलिए अब शुरू करते हैं हम अपनी क्लास, ठीक है। तो आज का जो पहला टॉपिक है, और वीडियो को लाइक कर दो फटाफट से जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया, जल्दी फटाफट से लाइक हो जाना चाहिए। देखो आपका लाइक he मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है, तो सबसे पहले आपको, ठीक है, लाइक कर देना है सबसे पहले फटाफट से, और साथ में जुड़ जाओ। एक बार फिर से याद दिला रहा हूं, सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक नहीं किया आपने। तो सबसे पहला टॉपिक जो आज हमारा रहेगा, पहला टॉपिक है हमारा पृथ्वी की संरचना, यानी कि हमारी पृथ्वी के अंदर एनसीईआरटी में जो चैप्टर है उसका नाम है, एनसीईआरटी में जो चैप्टर है उसका नाम है हमारी पृथ्वी के अंदर, लेकिन सिलेबस में की बात करें तो उसमें जो टाइटल दिया गया है वो दिया गया है हमारी पृथ्वी की संरचना। दोनों का सेम मतलब है, पृथ्वी की संरचना या हमारी पृथ्वी के अंदर एक ही बात है, ठीक है। तो ये हमारा पहला चैप्टर आज का। अब इसके बाद हमारा देखो यहाँ पे हम बात करें अगर संरचना की, तो मैं आपको इंट्रो दूं एक सिंपल सा, तो ये इंट्रो ये एक तरह से यहाँ पे अगर देखें, हमारी पृथ्वी एक गतिशील ग्रह है, ये आप सबको पता है, है ना। तो इसके अंदर एवं बाहर निरंतर परिवर्तन होता रहता है, यानी कि बाहरी सतह जो है उस पर क्या परिवर्तन होता है, जलवायु परिवर्तन होता है। आ, कभी पानी ज्यादा हो जाएगा, कभी जो है पेड़ आपके आ, कम हो जाएंगे, मान लीजिए जो है बहुत सारे परिवर्तन हैं। जो वन है, आ, वन उगते हैं, और ये परिवर्तन छोटे लेवल पे नहीं, बहुत बड़े लेवल पे। जैसे अगर पहले आज से लाखों साल पहले हम जाएं तो पृथ्वी पर जो है आ, बर्फ था, है ना, बर्फ ज्यादा था और ठंड ही थी, ठंडी पृथ्वी थी पूरी पूरी। और पहले जाएंगे हम और पुराने टाइम पे चले जाएं अगर पृथ्वी की संरचना, तो फिर पृथ्वी एक गर्म गोला था, मतलब उस पे जो है गर्मी ज्यादा थी क्योंकि वो आग का गोला माना जाता था पहले, क्योंकि सूरज का एक टुकड़ा बना है। तो इस तरह से पृथ्वी पर निरंतर परिवर्तन होते रहे। अभी भी बात करें तो हमारी पृथ्वी पर बाहरी रूप से बहुत परिवर्तन होते हैं, जलवायु परिवर्तन, कभी ठंड ठंड आ जाती है, कभी गर्मी, कभी बारिश बहुत ज्यादा होती है, इस तरह की चीजें आपको देखने को मिलती है। इसी तरह से आंतरिक रूप से भी परिवर्तन होता है। पृथ्वी के जो अंदर की अगर हम बात करें, जैसे हमारी जमीन है, तो जमीन के नीचे पानी है, ये आप सबको पता है। पानी के नीचे क्या है? पानी के नीचे भी कुछ है, पानी के नीचे भी एक संरचना है जिसमें लावा है आपका, जिसके अंदर आग दहकती रहती है, मतलब कुल मिला के पिघली हुई एक संरचना है, बिल्कुल आग जैसी। तो यही चीजें आज की इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं कि पृथ्वी में आ, किस किस तरह से आंतरिक परतें बनी हुई हैं और उसके अंदर कौन कौन से मटेरियल आपको देखने को मिलता है।
तो कभी आपने सोचा है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में क्या है या पृथ्वी किन पदार्थों से बनी हुई है? तो यहाँ पे अगर एक सिंपल सा चित्र देखें आप तो शायद यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा होगा आपको, मैं आगे, आगे दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए आप, देखिए ये एक वीडियो आप क्लिप आप देख सकते हैं सिंपल सी। तो पृथ्वी है, अगर पृथ्वी को हम बीच से काटें तो पृथ्वी की इस तरह से परतें निकल के बाहर आएंगी आपके। देखो सबसे बीच में एक गोला छोटा सा, फिर उसके ऊपर एक और परत, फिर उसके ऊपर एक और परत, ये बीच में गोला है छोटा सा, इसके ऊपर परत है, फिर इसके ऊपर परत है और ये सबसे ऊपर ही परत है। तो इस तरह से प्याज के छिलकों की तरह, जैसे बंद गोभी होती है उसके छिलके उतारोगे ना, वैसे ही चार परतों में बटी हुई है हमारी पृथ्वी। इस तरह से अगर आप देखोगे, मुख्य रूप से तीन ही है वैसे। तो एक प्याज की तरह पृथ्वी भी एक के ऊपर संकेंद्रित परतों से बनी हुई है, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इस तरह से। बीच में एक छोटा गोला है जो पूरा आग से बना हुआ है, ये समझ लो आप एक तरह से। लेकिन इसमें ये पदार्थ हैं, तापमान ज्यादा होता है इसलिए रेड दिख रहा है। तो ये किन पदार्थों से बनी है ये भी बात करेंगे, क्योंकि इसी से प्रश्न बनते हैं। अभी 2018 में पूरा पूछा था, 2023 वाले में भी पूछा था, तो कई बार इससे प्रश्न आपके बनी रहे हैं। बात करें तो सबसे आंतरिक जो लाल संरचना है, जो यहाँ पे ये येलो और ये लाल वाली दिख रही है आपको, इतनी वाली संरचना, ठीक है। तो ये जो संरचना है अंदर वाली, इसको बोलते हैं क्रोड। क्या बोलते हैं इसको? यहाँ लिख देता हूं मैं, यहाँ पे आपको शायद दिखना रहा हो छोटा, तो इसको बोलते हैं हम क्रोड, ठीक है। क्रोड के बाहर जो आती है, जो आपको दिखेगी यहाँ पे ब्लैक वाली, ये रेड वाली को छोड़ के ये ब्लैक, ये वाली ब्लैक, ये रेड वाली को छोड़ दो, ये वाली जो ब्लैक आई है, ये वाली इस टाइम जो दिख रही है आपको, ठीक है। तो ये रेड वाली जो होती है इसको हम बोलते हैं मेंटल। क्या बोलते हैं इसको? बोलते हैं मेंटल। और मेंटल के ऊपर जो सबसे ऊपर दिख रही है, ये जो एक तो ये ढक्कन दिख रहा होगा आपको पृथ्वी, नीली पृथ्वी वाला, ये जो ऊपर परत है ये तो एक्चुअल में हमारा स्थलमंडल ही है, जो पानी है, सब चीजें हैं। लेकिन इस पानी और मिट्टी के नीचे, जो मिट्टी हमारी है उसके नीचे एक परत होती है जिसको बोलते हैं परपटी, ठीक है। ये तीन परतें हैं। अब इन परतों को याद कैसे रखेंगे और इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं उसको आगे देखते हैं। देखो यहाँ पे अगर ध्यान से देखें आप, पृथ्वी का आंतरिक भाग एक प्याज की तरह पृथ्वी भी एक के ऊपर एक संकेंद्रित परतों से बनी है। पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं हम? परपटी कहते हैं। सबसे ऊपरी परत यानी कि जो सबसे ऊपर की परत है ये गोल वाली है ना, सबसे ऊपरी। और जो सबसे ऊपरी परत है ये आपकी 35 किलोमीटर है, ठीक है। यानी कि ये महाद्वीपीय संहति, अब ये महाद्वीपीय संहति और आपकी महासागरीय संहति क्या है आपकी, तो इसको इस तरह से समझेंगे हम कि जो मिट्टी वाला भाग है जहां पर हम सब लोग रहते हैं, है ना, वो तो आपका महाद्वीप होते हैं। जहां पे हम रहते हैं, जो आपके पहाड़ हैं या जो खेती की जमीन है, जो सड़कें हैं, या हमारे घर बने हुए हैं, ये सब क्या है, ये महाद्वीप है आपके। और जहां पर पानी है जिसको समुद्र कहते हैं, वो आपका क्या है, महासागर है, है ना। तो एक पृथ्वी के दो हिस्से होते हैं अगर बाहरी संरचना की बात करें, एक तो महाद्वीप और दूसरा आपका महासागर हो गया। दो ही हिस्से होते हैं सिर्फ। जैसे हम हमारा हिंदुस्तान है जहां पे हम रह रहे हैं, वो हमारा क्या है, महाद्वीप है। लेकिन हमारा इधर बंगाल की खाड़ी है, इधर अरब सागर है, तो ये क्या है, ये महासागर है।
तो महासागर के नीचे भी तो जमीन होगी। <laughs> सॉरी एक सेकेंड। अब देखो बात करें तो जहां हमारे घर हैं तो हमारे घर जमीन पे बने हुए हैं, ये तो जमीन है, लेकिन पानी के नीचे भी तो जमीन होगी ना। अब ऐसा नहीं ना समुद्र के नीचे सीधे कुछ और जो है जड़ तक पानी होगा, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो दो तरह से देखेंगे। जैसे इस चित्र में आप देखेंगे तो देखो इधर जो है ये जमीनी हिस्सा है, ये तो पहाड़ दिख रहे हैं आपको छोटे मोटे, लेकिन ये जो हिस्सा है ये ये जो ब्राउन कलर का दिख रहा है ये क्या है आपका, ये जमीन है आपकी, है ना। पत्थर पत्थर कंकड़ जो भी चीजें हैं ये कुल मिला के ये जमीन है आपकी, ये पानी है। तो पानी के नीचे भी एक और परत होती है जो जमीन की ही है आपकी। अगर सिंपल भाषा में आप समझेंगे तो यहाँ पे मैं आपको एक चित्र के माध्यम से समझाता हूँ। यहाँ पे थोड़ी सी खाली जगह मिलेगी तो यहाँ बताता हूं मैं आपको, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या है, ये एक प्लेन जमीन है आपकी, जहां पे आपकी बिल्डिंगें बनी हुई है, ठीक है, आपके घर बने हुए हैं इस तरह से। यहाँ पे ये तो हो गया आपका क्या है, आ, ये आपका जो भी मान लो इनको, ये तो आपका क्या है, जमीन है आपकी सिंपल। उसी प्रकार से ये पहाड़ बने हुए हैं यहाँ, है ना, ये पहाड़ हो गए, ठीक है। अब पहाड़ है और ये जमीन है, तो क्या जमीन कोई एक परत पतली सी थोड़ी है, कोई ऐसा थोड़ा एक चादर बिछी हुई है भाई, ये मिट्टी खत इतनी होगी ना कम से कम यहाँ तक तो जमीन के नीचे मिट्टी होगी, हमारे घरों के नीचे मिट्टी होगी है, है ना, ये सब जमीन है हमारे घरों के नीचे बहुत गहराई तक, क्योंकि जब हम खोदते हैं तो मिट्टी निकलती है नीचे, और खोदते हैं तो पत्थर निकलने लगते हैं, है ना, तो ये सब जमीन है। अब मान लो हमारे पास में एक समुद्र है, यहाँ पे है एक तालाब, ठीक है, ये है आपका क्या है, तालाब। अब तालाब तो जमीन से गहरा ही होगा, सीधी बात है, है नहीं, ये हो गया आपका तालाब। तालाब को ही समुद्र समझ लो, ये बड़ी उसमें तो ये शहर है हमारा जो प्लेन जमीन है, और ये आपका पानी है, तो ये दोनों एक ही लेवल में होते हैं अगर देखा जाए तो। <laughs> लेकिन ये जो जमीन हमारी यहाँ तक फैली हुई है, अब ये यहाँ तक तालाब आया, लेकिन यहाँ पर यहाँ पर तो जमीन ही है ना इसके नीचे, तो ये क्या देखा हमने कि इतनी दूरी पर जो है ये जमीन है, समझ पा रहे हो, और ये भी जमीन है, और इसको हम दोनों जमीन को पूरी को क्या कह रहे हैं, पूरी को कह रहे हैं परपटी। क्या कह दिया हमने इसको, इसको हमने परपटी कह दिया। अब परपटी जो जमीन के नीचे है ये है आपका महाद्वीपीय परपटी, और जो समुद्र के नीचे है ये क्या हो जाएगी आपकी, ये हो जाएगी महा, महासागरीय परपटी, ठीक है। और ये थोड़ी पतली होगी, ये थोड़ी मोटी होगी। सिंपल भाषा में समझ में आ गई बात, बस इतनी कहानी थी। अब समझो इसको हम क्या कहना चाह रहे थे यहाँ पे। तो हम ये कहना चाह रहे थे यहाँ पर कि जो आपकी महाद्वीपीय संहिति है, महाद्वीपीय मतलब जो घरों के नीचे वाली जमीनें हैं हमारी, जो हमारे जो घर हैं, जो सड़कें हैं उसके नीचे वाली, वो तो है 35 किलोमीटर तक गहरी, यानी कि 35 किलोमीटर नीचे तक खोदोगे तो मिट्टी आती रहेगी कुल मिला के। लेकिन समुद्र में जाओगे अगर आप, तो समुद्र में जब खोदना स्टार्ट करोगे, जब समुद्र के नीचे वाली जमीन आएगी तो वो केवल 5 किलोमीटर बचेगी।
तो वो है आपकी केवल पांच किलोमीटर। ये है बात में, ठीक है। तो महाद्वीपीय संहति पैंतीस किलोमीटर तक नीचे तक है और जो आपकी महासागरीय होगी वो पांच किलोमीटर तक केवल। अब महाद्वीपीय संहति मुख्य रूप से सिलिका और एल्यूमिना से बनी होती है। ये इसके पदार्थ हैं, ये तत्व हैं इसके, है ना। जैसे हम कहें कि आ, हमारा जो खाने के बर्तन है वो लोहे से बने हुए हैं या स्टील से बने हुए हैं, तो उनका एक तत्व है। इसी प्रकार से ये मिट्टी का तत्व है कि इसमें क्या मिला हुआ है आपका, सिलिका और एल्यूमिना मिला हुआ है महाद्वीप वाली में। कौन सी वाली में? महाद्वीप वाली में। महाद्वीप वाली में जो परपटी है इसमें क्या है आपका, सिलिका और एल्यूमिना। तो इसको शॉर्टकट में सीएल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीएल। हिंदी वाला है ना, इंग्लिश वाला में गड़बड़ हो जाएगा। इसको सीएल, सी से क्या हो जाता है आपका, <laughs> सिलिका हो जाता है, और एल से आपका क्या हो जाता है, एल्यूमिना हो जाता है, ठीक है। ये हो गया आपका। महासागरीय परपटी जो है ये किससे बनी है, सिलिका और मैग्नीशियम से बनी है साथ में। ये वाली जो परपटी है इसको क्या बोलेंगे फिर हम, इसको बोलेंगे सीमे। क्या बोलेंगे? सीमे, ठीक है, सीमे बोलेंगे। तो ये सिलिका और मैग्नीशियम से। अब याद कैसे रखेंगे, पढ़ तो लिया लेकिन अगर दिक्कत आ गई कि याद ना आया, सीमे अगर मान लो इसको बोल दिया हमने तो फिर तो गड़बड़ हो जाएगी ना। इसको इस तरह से समझो आप, एल्यूमिनियम के बर्तन बनाए जाते हैं, एल्यूमिना के तो बर्तन होते हैं ना, एल्यूमिनियम के बर्तन, और बर्तन जो इस्तेमाल होंगे वो जमीन पे ही होंगे भाई, जहां हम रह रहे हैं हम लोग ही तो बर्तन इस्तेमाल करेंगे ना। अब समुद्र में मछली है, समुद्र में सांप है, समुद्र में ऑक्टोपस है, तो वो तो बर्तन नहीं इस्तेमाल कर रहे एल्यूमिनियम के, है ना, नहीं कर रहे ना। हम लोग इंसान लोग हैं जो महाद्वीप पे रहते हैं वही एल्यूमिनियम के बर्तन इस्तेमाल करते हैं। तो इसका मतलब एल्यूमिना क्या है, हम लोगों के लिए है, महाद्वीप पर रहने वाले लोगों के लिए। तो महाद्वीपीय संहति में एल्यूमिना आएगा, महाद्वीपीय संहति में एल्यूमिना आएगा, ठीक है। और जो आपका महासागरीय वाला होगा, जो बचा मैग्नीशियम, वो उसमें आ जाएगा, बात खत्म हो गई आपकी, ठीक है। महासागर मैग्नीशियम, उस तरह से आप इसको याद रख सकते हो। तो एल्यूमिना वाला कौन सा हो गया, एल्यूमिना वाला हो गया जो महासागर, वो सॉरी महाद्वीप पे है, यानी कि हम लोग जहां रह रहे हैं, हम लोग महाद्वीप पे रहते हैं। इस तरह से इसको याद रख सकते हो। अब उसके आगे चलते हैं, पहली परत की बात हुई है अभी तक आपकी, सिर्फ पहली परत की, ठीक है। यानी कि यहाँ पे बात करें तो ये जो हमारा ये पूरी संरचना है, तो सबसे ऊपरी परत की बात हुई है, ये जो सबसे ऊपर की परत है, है ना, अभी सबसे ऊपरी परत की बात हुई है सिर्फ। अब आती है दूसरी परत। देखो इस वाले फोटो में ज्यादा साफ दिखेगा आपको, है ना। तो इस वाले फोटो में अगर देखोगे तो ये जो सबसे ऊपर वाली परत है, जो सबसे ऊपर का ढक्कन है, उसकी बात की है हमने सिर्फ। इसके बाद आती है अब ये जो दूसरे नंबर की दिख रही है आपकी, जो दूसरे नंबर की परपटी है, दूसरे नंबर की जो परत है, इसका नाम है मेंटल। परपटी के नीचे वाला, इसको कहते हैं हम मेंटल कहते हैं। तो मेंटल जो है वो उनतीस किलोमीटर तक है, यानी कि उनतीस किलोमीटर मोटी परत है आप। जैसे हम जमीन से अगर खोदना स्टार्ट करें तो आ, कितना हमारा 35 किलोमीटर तक क्या आ जाएगा हमारा, 35 किलोमीटर अगर गड्ढा खोदेंगे हम तो हमारे तब तक क्या चलता रहेगा, हमारा चलता रहेगा परपटी जो सबसे ऊपर। उसके बाद क्या स्टार्ट हो जाएगा, उसके नीचे से स्टार्ट हो जाएगी आपकी मेंटल, और ये 2900 किलोमीटर तक चलेगी अगर खोदते जाएंगे तो, है ना। तो ये 2900 किलोमीटर गहराई तक। फिर इसके नीचे सबसे अंदर आती है आंतरिक परत, क्रोड जिसको कहते हैं, क्या बोलते हैं, क्रोड बोलते हैं, इंग्लिश में कोर बोलते हैं। कहते हैं ना कोर, कोर का मतलब होता है कि मध्य भाग, तो इसको भी सबसे मध्य भाग है, बीच का भाग है, इसलिए तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये दो चीजें, यानी कि ये बीच की गोली भी और इसके ऊपर वाला आवरण भी, ये पूरा का पूरा ही क्या कहलाएगा, क्रोड। ये दो भागों में इसलिए है क्योंकि इसको एक को कहते हैं आंतरिक क्रोड, एक को कहते हैं बाह्य क्रोड, लेकिन है दोनों एक ही, दोनों एक ही मेटल की बनी हुई है, दोनों एक ही चीज है, लेकिन इसको बांट दिया इन्होंने टुकड़ों में कि आंतरिक क्रोड और बाह्य क्रोड। तो ठीक है, तो ये जो है सबसे अंदर वाली बीच वाली, इसकी कितनी त्रिज्या है आपकी, इसकी 3500 किलोमीटर त्रिज्या है, यानी कि इसकी गहराई कितनी होगी, इसकी इसकी गहराई हो जाएगी आपकी 3500 किलोमीटर। हालांकि वहां तक जाना पॉसिबल नहीं है क्योंकि वो इतनी गर्म है कि धुआं निकाल देगी, है ना, मतलब वहां तक तो जाना पॉसिबल है ही नहीं, लावा रहता है वहां। बल्कि उससे ऊपर वाले में भी अगर मेटल में भी जाओगे आप तो मेटल का तापमान की अगर मैं बात करूं तो 500 डिग्री सेंटीग्रेड से 900 डिग्री सेंटीग्रेड इसका तापमान होता है। 500 मतलब यहाँ तो इंसान का अगर जलते तवे पे हाथ लग जाए खाने के तो तब भी इंसान के होश याद आ जाते हैं, है ना। तो ये तो फिर भी 500 डिग्री है, तो यहाँ तक तो जाने का मतलब पॉसिबिलिटी है ही नहीं। तो ये जो सबसे अंदर वाली जो परत होती है जिसको बोल रहे हैं क्रोड, जो सबसे भीतरी गोला है, ये किससे बना है आपका, निकिल और लोहे से बना है, ठीक है। लेकिन इसको शॉर्टकट में निफे बोलते हैं क्योंकि फेरस कह रहे हैं हम, लोहे को क्या कह रहे हैं, फेरस, तो इसको क्या बोल रहे हैं हम, निफे, इसको बोलते हैं निफे शॉर्टकट में। तो ये पूरी संरचना आपको समझ में आई किस तरह से सबसे भीतरी जो चीज है वो है आपका क्रोड, फिर उसके ऊपर मेंटल, फिर उसके ऊपर बाहरी परत जो है उसको कह रहे हैं हम परपटी। तो इस तरह से इस चीज को, अब इसमें अगर पूरी कहानी में हम बात करें, अच्छा ये मैंने बनाया था, ठीक है, इसको मैं साफ कर देता हूं एक बार पहले, है ना। यहां अगर हम बात करें तो इसमें हमें याद रखने योग्य बातें कौन कौन सी है ये देख लेते हैं। पूरी कहानी तो आपको समझ में आ गई परत कैसे कैसे बनी है, लेकिन इसको याद रखने वाली चीजें कौन कौन सी है वो देखते हैं। तो याद रखने वाली चीजें हैं इसमें, सबसे पहली बात परपटी, फिर मेंटल, फिर अंदर आती है आपकी क्रोड। तो इसको याद कैसे रखेंगे, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सही क्रम बताओ आपका, तो सही क्रम क्या है, तो इसको याद रखेंगे आप, पीएम होता है आपका, पीएम यानी कि प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर, तो पीएम, और अगर उल्टा बोले उसके बाद में क्या आता है सीएम, तो इधर से सीएम कर दो, इधर से सीएम और इधर से पीएम, यानी कि पीएमसी। पीएमसी याद रख लो, सिर्फ आपको एक ही चीज याद रखनी है, पीएमसी, ठीक है। इधर से सीएम, इधर से पीएम, ठीक है। तो पी से आपका परपटी।
एम से आपका मेंटल और सी से आपका क्रोड। यही सही क्रम है इसका आपका, ठीक है। अब आंतरिक क्रोड और बाह्य क्रोड अगर चार, दो भागों में इसको बांट के चार बना दिए तो पहले बाहरी आएगी सिंपल भाषा में, है ना। पहले तो बाहरी आवरण आता है तो पहले बाहरी क्रोड फिर आंतरिक क्रोड, बस इस तरह से याद रख सकते हैं। तो ये तो इसका क्रम याद रखने का तरीका हो गया इसका। उसके अलावा आपका ये याद रखने वाली चीजें इसमें क्या है कि महाद्वीपीय संहति पैंतीस पैंतीस किलोमीटर और समुद्री सतह पर पांच किलोमीटर। महाद्वीपीय संहति सीएल से बनी हुई है, यानी कि सिलिका और एल्यूमिना से बनी है। एल्यूमिना याद करने का तरीका मैंने बता दिया था आपको, एल्यूमिनियम यानी कि जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, एल्यूमिनियम के बर्तन इस्तेमाल करते हैं, एल्यूमिनियम और भी चीजों में इस्तेमाल होता है। तो महाद्वीप पर रहने वाले लोग अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो महाद्वीपीय संहति में एल्यूमिनियम आ जाएगा, एल्यूमिना। महासागरीय पर्पटी सीमे यानी कि सिलिका और मैग्नीशियम हो गया आपका, ठीक है। मेंटल आपकी उनतीस सौ किलोमीटर हो गई और आपका क्रोड आपका पैंतीस सौ किलोमीटर हो गई, जो निफे से बनी है, निकिल और फेरस से। ये सबसे आंतरिक क्रोड हो गई। अब ये थी पूरी पृथ्वी की संरचना आपकी, ठीक है। फिलहाल आ, इस वीडियो में इतना ही काफी है। मैं ये पहला चैप्टर था, आई थिंक मुझे लगा बहुत आपको पसंद आया होगा और मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई चीज बची भी होगी जो आपको समझने से रह गई हो। तो अपना फीडबैक मुझे जरूर देना लिख करके कमेंट में कि कैसी लगी ये वीडियो आपको और इसमें कोई डाउट तो नहीं रह गया, और आगे कुछ अगर आपको फीडबैक देना होगा ताकि मैं आगे आपका जो है उसमें चेंज कर सकूं आपके हिसाब से। तो वीडियो को लाइक करें और जो मैंने आपको बताई है चीजें वो जरूर करना, और नोट्स तो आपके लिए कंपलसरी है, नोट्स पढ़ना कोई मत भूलना। नोट्स तो आज से ही स्टार्ट करो आप सब लोग। ये SA Teacher Academy ऐप है हमारा, इसको प्ले स्टोर पे जाकर डाउनलोड करो, कंप्लीट नोट्स यहाँ पे मिलेंगे। एसएसटी के हैंड रिटन नोट्स हैं, टाइपिंग वाले भी हैं, जो आप लेना चाहें ले सकते हैं। तो सारे नोट्स हैं ऑल सब्जेक्ट के, इतने जबरदस्त नोट्स हैं कि पूरा पेपर नोट्स में से फंस जाता है। मैंने आपको वीडियो में दिखाया भी था, दोबारा बना दूंगा एक वीडियो और उसमें बता दूंगा, लेकिन आप नोट्स आज से ही पढ़ना स्टार्ट कर दो, ठीक है। कोई अलग से बुक मत लो, कोई कुछ करने की जरूरत नहीं है आपको। और ये टाइम टेबल वाली वीडियो जाके देख लो, पहले तो प्रीवियस पेपर की जो मैंने आपको बताई, CTET classes लिख के सर्च कर लेना, ठीक है। CTET classes लिखेंगे आप तो आपको मिल जाएगी टाइम टेबल वाली वीडियो। तो टाइम टेबल वाली वीडियो जाके देख लो, ये रही आपके सामने, ठीक है। ये लिखना, ये आ जाएगी, आपको पता चल जाएगा किस दिन कौन सी क्लास हो रही है, कितने बजे हो रही है, सारी चीजें आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। चलिए, जो भी नए स्टूडेंट है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।